ये देखो E4vxq emulator, इससे थोड़ा सा नीचे नजर डालोगे तो मेरे पास bluestacks5 भी है, और इससे थोड़ा सा ऊपर नजर डालोगे तो मेरे पास bluestacks 10 भी है, और इससे और थोड़ा सा नीचे डालोगे तो आपको मेरा एम एस आई प्लेयर भी दिख जाएगा, और इससे भी और थोड़ा सा नीचे नजर डालोगे तो गूगल प्ले बीटा भी दिख जाएगा, और थोड़ा इधर उधर नजर डालोगे तो जी टी और टेली वगैरह वगैरह भी दिख जाएगा। मेरा सिर्फ आठ जीबी का लैपटॉप है, फिर भी मैं इतने सारे ऐप इंस्टॉल करके रखा हुआ। अभी मेरे भाई तू स्मूथनेस पर ध्यान दे, इधर गेम प्ले पर ध्यान मत देना क्योंकि नया नया emulator है तो नई नई सेटिंग ट्राई करना पड़ता है। तो अभी देखो यहाँ पर मेरा स्मूथ कितना ही चल रहा है। अब आपका भी इतना स्मूथ क्यों नहीं चलता, इसका मैं मेन कारण आपको बता देता हूँ। आप लोग उन यूट्यूबर की वीडियो देखते हैं जो खुद तो चौबीस पच्चीस जीबी के रैम रोम में खेलते हैं और आपको सलाह देंगे कि आपका लेग फिक्स होता है। उनका तो जिंदगी में कभी लैपटॉप या फिर पीसी लेग हुआ नहीं और आपको लेग फिक्स करने की सलाह देंगे। अब चॉइस आपके ऊपर है कि आप मेरे जैसे आठ जीबी रैम वाले यूट्यूबर को देखना चाहोगे, लेग फिक्स करना चाहोगे, या फिर उन चौबीस पच्चीस जीबी वाले रैम रोम वाले यूट्यूबर की फेक वीडियो देखकर। अगर मेरी वीडियो देखकर लेग फिक्स करना चाहोगे तो सर जी मेरे को सब्सक्राइब करके रखना पड़ेगा। तो आप इसको सब्सक्राइब कर दो ताकि मैं वीडियो जल्दी से स्टार्ट करूँ। कर दिया सब्सक्राइब, चलो हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बात करूँ ई वी फोर एक्स जो भी नाम है इस emulator का, बहुत कंफ्यूजिंग नाम है। इसमें क्या एफ पी एस ज्यादा आते हैं या फिर लेग होता है या नहीं। तो देखो मैं बता दूं आपको, इसमें लेग आम emulator जो bluestacks5 रहता है उससे तो कम ही लेग होता है, लेकिन इसमें क्रैश प्रॉब्लम बहुत ही ज्यादा है। मैं आपको वीडियो के एंड में इसकी क्रैश प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताऊंगा, लेकिन अभी इस emulator के बारे में आपको पूरी सच्चाई बता देता हूँ, दूध का दूध पानी का पानी कर देता हूँ।
सॉल्यूशन
दरअसल में कोई ये E4vxq जो भी नाम है इस emulator का, वो emulator है ही नहीं। जबकि ये एक जैसे हम free fire की कॉन्फ़िग फाइल करते हैं, जैसे हम कलर पैक कर लेते हैं, हमारे ग्लोबल की स्किन चेंज कर लेते हैं कॉन्फ़िग फाइल लगाकर, तो उसी प्रकार का इसको बनाया गया है। दरअसल में एक एम एस आई का ही एक वर्जन है, लाइट वर्जन है, जो कि पुराना हुआ आप देख सकते हो यहाँ पर कुछ फोर पॉइंट ऐसा करके वर्जन है और ये पुराना एम एस आई है।
जो कि
जब आप इसको इंस्टॉल करोगे तो आपको इसका एम एस आई वाला ही लोगो मिलेगा। अभी मैं आपको बता दूं कि इसको डाउनलोड करना चाहिए या नहीं चाहिए। तो भाई साहब मैं बता दूं, इसको डाउनलोड कर लेना अगर आपका थोड़ा बहुत भी लेग होता हो उसमें। अगर आपका थोड़ा बहुत लेग होता है bluestacks में तो इसको आप डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपको bluestacks में लेग नहीं होता तो आप bluestacks ही रहने देना, क्योंकि क्रैश प्रॉब्लम झेल झेल के आप पागल हो जाओगे।
और इस
वीडियो में कुछ सेटिंग बताऊंगा, उसको आप ध्यान से देखना, वरना आपका इसमें माउस स्टक भी बहुत ज़्यादा होगा। और जो ये हमारे एम इधर इधर डब्ल्यू एस डी में अटक जाता है ना ये जॉयस्टिक में, वो भी उसको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। लेकिन इन सब चीज़ का मैं सोल्यूशन आपको आगे वीडियो में बता दूंगा।
लेगी
फिलहाल आप मेरे इसकी सेटिंग देख लो। आप देखो मेरे जो emulator है इस वाले की सेटिंग में मैं सबसे लोएस्ट इसका रिजोल्यूशन रखता हूँ, क्योंकि मेरा बहुत ही ज़्यादा लो एंडलेस पीसी है भाई। मैंने ज़्यादा करके देखा था तो ज़्यादा मेरा बहुत ज़्यादा लेग हो रहा था, इसलिए मैंने इसको पूरा ही लेग कर दिया।
लेग
क्या कर दिया मैंने, इसको पूरा ही कम कर दिया। और मेरी माउस की डीपीआई देखो, ये मतलब जो emulator डीपीआई थी वो दो सौ चालीस पे, बाकी मेरा इसका परफॉर्मेंस वाला इसमें ये मोड है और यहाँ पर ओपन जी एल है। और बाकी आप देखो नॉर्मल सेटिंग देखते जाओ, जी पी यू मेरा ये अलग एन वी I D वाला नहीं है, तो जो नॉर्मल है वही मैंने लिया है, बाकी सब डिसेबल है। और आपको जो मेन सेटिंग है ये है कि आपको हाई कोर पे रखना है। यहाँ पर जो आपकी रैम रहती है हाई पर सेट आएगी, तो इसको हाई पर को छोड़कर आपको इसको कस्टम पे करके इसको फुल बढ़ा लेना है, यानी कि छः जी बी तक हो जाएगा ये, तो आपको इसको पूरा का पूरा छः तक कर लेना है। फिर इसके बाद आपको फ्रेम रेट देखने को मिलेगा। तो फ्रेम रेट देखो इसमें चार सौ पचास तक जाते हैं, तो इनेबल आपको हाई फ्रेम रेट कर लेना है नीचे से, और इसको पूरा का पूरा चार सौ पचास तक ही कर देना है। और बाकी सब जो सेटिंग रहती है इनको नॉर्मल ही रखना है।
को
इसमें जितने भी नोटिफिकेशन के लिए आपको बोले तो सारे के सारे नोटिफिकेशन को ऑफ रखना। देखो मैंने ऑलरेडी ऑफ करके रखा हुआ है, तो इन जितनी भी चीज़ रहे ना इसकी नोटिफिकेशन ऑफ कर देना, ताकि इससे क्रैश होने में आपको दिक्कत ना आए।
मतलब क्रैश होने से बचने में दिक्कत ना आए।
थोड़ा
मेरा दिमाग खराब हो जाता है आसपास के एनवायरनमेंट को देख के जब वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ तब ज़्यादा ही शोर शराबा करते हैं कुछ लोग जानबूझ के देख, इसलिए थोड़े बहुत मेरे शब्द इधर उधर जा रहे हैं।
कर
बाकी मेरे जो ये और भी चीज़ें नॉर्मल आपको देख सकते हो, बिल्कुल ऐसी की ऐसी रखनी है और कुछ नहीं करता। देखो यहाँ पर एडवांस वाले ऑप्शन में आपको सिम प्रोफाइल का देखने को मिलेगा, तो आपको यहाँ पर ना Asus R O G phone two set कर लेना है। बाकी सब सेटिंग आपकी एज it is ही रहेगी। अब मैं यहाँ पर मेरी माउस की सेटिंग दिखा देता हूँ। देखो मेरी माउस की जो सेटिंग है यह सेंसिटिविटी को बिल्कुल भी ट्राई मत करना, क्योंकि सेंसिटिविटी मैं डेली की डेली चेंज करता रहता हूँ।
आप
लेकिन जो माउस के ट्विक है इनको आप जरूर चेक करना है। इक्कीस जीरो अट्ठावन ये मेरे ट्विक है और इन ट्विक को आप यूज़ करना अगर आपका माउस स्टक हो जाता है तो याद रखना यह स्टक होने से आपको बचा। इन ट्विक के अलावा मैं दो ट्विक आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, तो वो ट्विक भी आपको इस्तेमाल करना है अगर आपका इस, ये इसमें जो आपका कर्जर स्टक हो जाता है, बार बार स्टिक स्टक हो जाता है तो आपको ये इसको चेंज कर लेना।
और सकते हैं। बार।
बाकी जो माउस असिस्टेंट रहता है ये आपको नॉर्मली रखना है जैसा है एज it is वैसा ही। अब अगर आपका गेम क्रैश होता है तो आपको क्या करना है, जो आपकी इसमें एंड्रॉइड वाली सेटिंग देखने को मिल जाएगी आपको, तो इसमें जाना है। फिर आपको यहाँ पर जो एक डिफॉल्ट वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस डिफॉल्ट वाले ऑप्शन के अंदर जाना है और यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। आप जैसे ही नीचे स्क्रॉल करोगे तो स्पेशल एक्सिस, तो आपको स्पेशल एक्सिस वाले पर क्लिक कर देना।
फिर
आपको यहाँ पर बैटरी ऑप्टिमाइजेशन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो इस पर एक बार क्लिक करके आपको जो यहाँ पर नोट ऑप्टिमाइज लिखा रहा होगा तो यहाँ पर देखो ऑल ऐप्स कर देना, क्योंकि मैंने पहले से नोट ऑप्टिमाइज पर सेट करके रखा है, इसलिए मेरे यहाँ पर free fire शो कर रहा है। आपका शो नहीं करे तो आपको इस ऐसा वाला ऑप्शन वहाँ पर निकाल कर आपको इस पर डोंट ऑप्टिमाइज पर कर देना। और अगर आपका गेम क्रैश होता है तो मैं लास्ट में दो ट्रिक और बताऊंगा इसकी, तो लेकिन अगर उससे भी पहले अगर आपका गेम थोड़ा लेग होता है तो आपको आपका कलेक्शन पैक इसका डाउनलोड कम ही रखना है, मतलब पूरा ही खत्म रखना है। और अगर फिर भी आपका लेग करे तो आपको डिस्प्ले पर इसको ही स्मूथ ग्राफिक्स कर लेना है। वैसे तो मेरा bluestacks तो स्मूथ पर भी लेग करता है, लेकिन यह जो ई वी फोर एक्स वाला emulator है ये स्टैंडर्ड ग्राफिक्स पर भी लेग नहीं करता है। अब मैं बात करूँ इसके क्रैश कैसे फिक्स करना, तो इसके क्रैश फिक्स की पहली जो ट्रिक है हमारी, तो वो है कि आपको जैसे ही आप गेम में एंटर कर जाते हो, मतलब गेम में नहीं, आप आपके free fire को ओपन कर लेते हो, जहाँ पर आपके लॉबी आती है, जहाँ पर आप सब टीम लोग टीम बनाकर सब लोग खड़े रहते हैं, तो आपको कुछ देर वहाँ पर खड़े ही रहना है, आपको गेम के अंदर नहीं जाना है।
करना है।
जैसे कि बहुत सारे लोग या फिर मैं खुद ही ऐसा करता हूँ कि गेम में जाते से ही कोई भी लोन वोल्फ गेम लगा लेता हूँ, तो आपको बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना है। अगर आप गेम में जाते ही स्टार्ट कर दोगे या फिर आपका कोई दोस्त बुला के टीम अप करके वो फटाक से स्टार्ट कर देता है तो आपका गेम क्रैश होना हंड्रेड एंड वन परसेंट तय है।
पहली
पहली चीज़ तो ये हो गई, इसको आप अवॉइड करोगे तो आपका क्रैश कम होगा, यानी कि पाँच मिनट तक आपको सिर्फ आपके दोस्त जहाँ पर खड़े रहते हैं हम टीम बना के आपको वहाँ पर खड़े ही रहना है पाँच मिनट। फिर उसके बाद दूसरी ट्रिक है हमारी कि अगर आपने गलती से गेम भी चालू भी कर दिया तो आपको उसको रिकनेक्ट करके बार बार आना है, जब तक आना है आपको रिकनेक्ट करके, जब तक आपका क्रैश फिक्स ना हो जाए।
तक।
एक बार अगर आपका क्रैश फिक्स हो गया, मतलब आपका बार बार आपका स्टार्टिंग में जब आपका सिर्फ क्रैश करेगा, फिर आपके एक आधा गेम आपने खेल लिया और उसमें क्रैश नहीं किया, तो फिर बाद में भाई आपका गेम कभी भी क्रैश नहीं करेगा जब तक आप गेम खेलते रहोगे। जब आप फिर से emulator रीस्टार्ट करके आओगे तभी आपका फिर आपका लेग मारेगा, मतलब क्रैश मारेगा।
हो गए।
बाकी इसकी डाउनलोड लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आप एक बार इसको ट्राई जरूर करना। और फिलहाल के लिए आज के वीडियो में बस इतना ही।
और।
अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना। Thanks for watching.